हेलो एवरीवन, आज हम देखते हैं कि किसी व्यक्ति या किसी प्रोनाउन में अपने के लिए यानी पॉसेसिव केस क्या रहता है। जैसे आई यानी मैं अपने घर, तुम अपने पिता के साथ, अपने के लिए हम क्या लगाते हैं उसे देखते हैं। अपने, अपना, देखिए आज हम अपना पढ़ेंगे, अपनापन देखेंगे, अपना चलिए देखते हैं। जैसे कोई सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर है, सिंगुलर नाउन है मेल में, तो उसके लिए अपने के लिए क्या होगा? हिज। क्या होगा? हिज। और सिंगुलर नाउन, कोई सिंगुलर नाउन फीमेल है तो वहाँ पर अपने के लिए क्या लगाएंगे? हर। जैसे सीता, गीता, रीता, महिमा, अपने, अपने के लिए क्या लगाएंगे उनके पास? हर। और अगर सिंगुलर, सिंगुलर कह रहे हैं, सॉरी, प्लूरल नाउन, कोई प्लूरल नाउन हो, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, उनके साथ अपने के लिए हम क्या लगाएंगे? देयर, यह देयर, ठीक है, ध्यान रहे। जैसे दो व्यक्ति हो जाएं, राम और सीता, या शीला और पिंकी, दो लोग हैं, शीला, पिंकी और टीना, तीन लोग हैं, अपने मित्रों, अपने माता के साथ, तो वहाँ पर देयर लगेगा, ध्यान रहे। सिंगुलर नाउन मेल के लिए अपने के लिए हिज लगता है, सिंगुलर नाउन फीमेल के लिए अपने के लिए हर लगाएंगे, plural noun and male female के लिए हम क्या लगाएंगे? देयर लगाएंगे। और इसी में है, अब आते हैं हम प्रोनाउन देखते हैं। ही के लिए अपने के लिए क्या लगाएंगे? हिज। सी के लिए अपने, सी के लिए लगाएंगे हर, सी के लिए हर। और आगे वी के लिए अपने के लिए लगाते हैं आवर, कहीं पर अपना आ जाए तो उसकी अंग्रेजी वी के लिए आवर। आई के लिए अपने के लिए पॉसेसिव केस आई का होता है माई, आई के साथ क्या लगाते हैं? माई। और आगे क्या होगा? दे, दे के लिए अपने के लिए क्या लगाते हैं? देयर। यू के साथ अपने के लिए क्या लगाते हैं? आवर। इट, इट के लिए अपने के लिए क्या लगाते हैं? इट्स। और क्या हो? He, she, it, you, we, they, I. बस इतना ध्यान रहे कि अपने के लिए इन सब चीज़ों का प्रयोग होता है। ओके, सिंगुलर नाउन मेल के साथ हिज, सिंगुलर नाउन फीमेल के साथ हर, प्लूरल नाउन मेल या फीमेल के साथ देयर, ही के साथ हिज, सी के साथ हर, वी के साथ आवर, आई के साथ माई का यूज, दे के साथ देयर, यू के साथ यू के साथ नहीं, सॉरी वी के साथ, वी के साथ आवर, इट के साथ इट्स और यू लास्ट यू के साथ योर, क्या लगेगा? योर। यही है आपका अपने के लिए यूज जब होता है हिंदी से अंग्रेजी बनाने में, तो अपने के लिए इनका प्रयोग हम करते हैं। और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी और समझ में आई तो ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.